देवी पार्वती रोज शिंगार करके और महारास का दर्शन करने के लिए जाती थी एक बार भोले वावा की नजर पड़ी रात में ये कहां जाने की तैयारी है पार्वती जी कहने लगी हम बरंदा बन जा रही हैं वहां क्या है केदिया महां वगवान रास विहारी रास रचा रहे है बोले नाथ कहने लगे तो हमें भी ले चलो हमसे क्यों नहीं बताई केदिया नहीं नहीं वहां केवल इस्त्रियों का ही प्रवेश है वहां पुरुष नहीं जाते बोले नात किन लगे तो हमें तो जाना है कह दिया आपको कोई बीतर गुसनी नहीं देगा केवल इस्त्रियों को प्रवेश है इतना कहकर पारवती जाने लगी बोले ना आतने मन में सोचा अब दर्शन तो हम करके मानेंगे कुछ भी हो जाए तो चाहे हमें अब प्रुष से इस्तरी को ना बनना पड़े सो पारवती जी की पुरानी साड़ी रखीती से उठा के उसी कोई लपेट लिया फिर सोचा थोड़ा शिंगार होना चाहिए तो शिंगार की शामगरी तो बहुत सारी रखी है लेकिन कौन सी चीज कहां लगती है ये तो ग्याती ही नहीं है अब शिंगार तो बहुत सारा था मन में सोचने लगे ध्यान करने लगे हमसे कुछ बात भी कर रही थी और आँखों में कुछ लगा भी रही थी अब चीजें बहुत सारी रखी थी कौन सी चीज लगा रही थी मालू नहीं सो जाते जाते अपने पेरों में रंग लगा कर गई महावर सो सोच रहे थे बोले ना आज यह लगा रही होगी आँखों में सो महावर उठा के आँखों में पोत लिया बहुत सारे आवुशन रखेते लेकिन कौन सा आवुशन कौन सी जगह पहना जाता है ये भी नहीं मालूँ कि नहीं तो शिंगार कभी करना नहीं था आज पहली बार मौका पड़ा से उल्टा शिंगार जो कान का था उसे नाख पे लटका लिया जो गले का था उसे सिर पर टांग लिया जो सिर का था उसे गले पर टांग लिया और लंबा सा घूंगट बना कर और भोले नात आज ब्रंदा बन की और जाने लगे आवाज लगाने लगे अरी अरे पारवती रुख जाओ मैं भी आ रही हूँ पलट कर देखा ये आवाज तो हमारे पतिदेव जैसी लग रही है भोले नात असके कहने लगे तुम्हारा पती ही तो हूँ अरी ये क्या हाल बना लिया क्या दिया मुझे दर्शन करना है इसलिए मुझे संग ले चलो पारवती बारवार मना कर रही है लेकिन भोले नात आज एकट हो गए और जिद करने लगे जाने की ऐसी वांसरी वजाई भोले नात की सुदबद भूल गए और बोले नात नाचने लगे कहीं साड़ी कहीं बोले नात की जटाएं सब की सब गोपियां खड़ी रहेंगी अकेले बोले नात ही नाच रहे है पारवती ने देखा पारवती को करोदाया पास में गया और जाकर बोले नात की बाह पकड़के कहने लगे ना कड़वा दी तुमने कितना हमने मना किया था नहीं माने अब क्या हुआ नाचनी की मना की थी भगवान भी हस रहे हैं बोले नात को देखकर भगवान कहने लगे बोले नात ये क्या हाल बना रखा है बोले नात शर्मिंदा हो गए कहने लगे क्या बताएं हमें आपका दर्शन करना था सो हम गोपी बन गए भगवान ने का तुम्हारे जैसी गोपी होती है तुम्हें कोई देख ले तो बुखार चड़ा आए इतनी खतरना गोपी होती कहीं गोपी तो सुन्दर होती है जिसे देखकर मन परसंद हो जाए तो महाराज हम कभी गोपी बने ही नहीं पहली वार तो हमने प्रयास किया है कह दिया जाओ यमना में डुबकी लगा कर आओ बोले नाथ दोड़ कर गए और जो यमना में डुबकी लगा कर आए इतनी सुन्दर गोपी बन गए भूले नाथ जिनकी छवी के सामने ललता विसाखा की छवी भी पीखी पड़ गई आज भी गोपी के रूप में भूले नाथ वरंदावन में है जिनका नाम है गोपेश्वर महादेव बोली गोपेश्वर महादेव की